हाई फ्रेंड्स मैं फिर हाजीर हूँ पर आपके लिए रसोई की रेसिपी लेके नहीं छोटे बच्चों के लिए कुछ खिलोने बनाएंगे हम जैसे हम ब्रश लिए हैं और कुछ पैन लिए आप पैंसिल भी यूज़ कर सकते हैं और कुछ हमने खिलोनों के लिए बनाने के लिए नाक आग और अगर नाक आग नहीं है तो आप बटन या बिंदी का भी यूज़ कर सकते हैं चश्मा टोपी इनके फेस स्माइलिंग ये सब चीज़े मैंने ले रखी है और कुछ कटिंग्स ले रखी है जो वेस्टेज फर्की होती है अब हम इसे सिलेंगे इस सेप में देखें इसके जो रोई है नीचे हो इस ता और इसे हम पीछे से सिलाई करेंगे कच्छे टाके हमें इसे अंदर करते हुए लगाना है बटन होल स्टीच में टाके हम इसे बटन होल स्टीच में टाके लगाएंगे यह आप कच्छे टांके भी लगा सकते हैं पर कच्छे टांके खुल जाएंगे देखे मैं कच्छे ही टांके में बता रही हूँ थोड़ा टाइडली और धागे आप दो लीजेगा और फट फट इससे टांक दीजेगे यह पूरा टांक जाएगा उसके बाद मैं बताऊंगी आपको क्या किया जाए हाए फ्रेंड्स मैं फिर हाजीर हूँ पर आपके लिए रसोई की रेसिपी लेके नहीं छोटे बच्चों के लिए कुछ खिलोने बनाएंगे हम जैसे हम ब्रश लिए हैं और कुछ पैन लिए आप पैंसिल भी यूज़ कर सकते हैं और कुछ हमने खिलोनों के लिए बनाने के लिए नाक आग और अगर नाक आग नहीं है तो आप बटन या बिंदी का भी यूज कर सकते हैं चश्मा टोपी इनके फेस स्माइलिंग ये सब चीजे मैंने ले रखी है और कुछ कटिंग्स ले रखी है जो वेस्टेज फर्की होती है अब हम इसे सिलेंगे इस सेत में देखे इसके जो रोई है नीचे हो इस ता और इसे हम पीछे से सिलाई करेंगे कच्छे टाके हमें इसे अंदर करते हुए लगाना है बटन होल स्टीच में टाके हम इसे बटन होल स्टीच में टाके लगाएंगे यहाँ आप कच्छे टांके भी लगा सकते हैं पर कच्छे टांके खुल जाएंगे देखे मैं कच्छे ही टांके में बता रही हूं थोड़ा टाइटली और धागे आप दो लीजेगा और फटा फट इससे टांक दीजेगे ये पूरा ठांक जाएगा, उसके बाद मैं बताऊंगी आपको क्या किया जाए. अगर ये पलड़ते समय ना हो पाए, तो आप इसके लिए सीजर का स्तेमाल कर लीजे, और इसे सीधा कर दीजे. अब हम इसके end ages में लगाएंगे gum. मिन्स फेवी कोल आपको लगाना होगा, थोड़ा जादा लगाएगा क्योंकि बच्चे खोल देते हैं, तो हम फेवी कोल देखें अंदर लगा दिये हैं, अब इसे हम इस पे फिट करेंगे, ये, ये हमने फिट कर दिया, तो बच्चे हमारे होते हैं थोड़े शरारती, इसलि अब हम सिलाई आपको दिखा दें, कैसे हम लगाएं, ये हुआ, और ऐसे करते हुए हम फटाक से इसके एंड पे भी सिलाई लगा देंगे, ताकि हमारा खिलोना खुले ना, हमने चार से पांच सिलाई लगा दिया, धागे थोड़े मोटे हों तो जादा बेटर होगा, अब पीछे से फिर हम वही प्रोसस गाठ लगाने का करेंगे, अगर आपको लगे कि थोड़ी मजबूती कम है, तो आप और टाइट इसे कर दीजें, और कोई प्रॉब्लम नहीं, हम यहां आखें लगाएंगे तो ये हमारा जो स्टीचर से वो दिखेंगी नहीं, ये, इसे हम च हमने गम देखी लगा लिया, अच्छे से अगर ना लग पाएं तो आप ऐसे करके अच्छी तरह से किसी भी चीज से पूरी तरह गम लगा लिजे, गम लगाने के बाद हम इसकी नाग को फिट करेंगे ये, और इसे आप धीमे से लगा कर छोड़ दीजे, और उसके बाद पहले हम आखें लगाना है, तो यहां लगा दें, इस तरह, और इसे चिपका देंगे हम, ठीक से, उसके शेप को अगर टेड़ा लग रहा है तो हम अभी सीधा कर दें, देखें, ये हो गया, इसके बाद हमें इसकी स्माइलिंग फेस लगानी है, इसे भी हम गम से ही छिपका देंगे, ठीक से, अच्छी तरह से गम लगा दीजिए, और इसे भी आप छिपका दीजिए, ये हमें किसी चीज से प्रेस करके छोड़ना हुगा, ताकि हमारा अच्छे से ढखा रहे सब चीजें, और दबा रहेगा तो ये खुलेगा नहीं, ये हो गया फेस, अब हम इसकी टाई लगाएंगे, आपको सब चीजों को प्रेस करना है, ये, ऐसे दबा के थोड़े देर रख दीजिए, तब बाद में सजाईएगा, इसकी हम टोपी भी अभी पहना दे रहे हैं, ताकि सब चीजें एक साथ हमारी सुप जाएं, इसके लिए भी आपको अच्छे से अंदर की तरह, थोड़ा साथ डाल दीजिए, फेवी को, पूरी तरह, क्योंकि बच्चे हैं, उनकी अक्सर आदत होती है कि वो कोई भी चीज खोल लेते हैं, ये, अगर आप लड़की बना रहे हैं, फीमेल, तो अंदर आप इसके फ्लावर भी लगा देजिए, ये, ये मैंने फ्लावर भी लगा दिया, हमने गम देखे लगा दिया, अच्छे से अगर ना लग पाएं, तो आप ऐसे करके, अच्छी तरह से, किसी भी चीज से, पूरी तरह गम लगा देजिए, गम लगाने के बार, हम इसकी नाथ को फिट करेंगे, ये, और इसे आप धीमे से, लगा कर छोड़ दीजिए, और उसके बार पहले हम आखें लगाना हैं, तो यहां लगा दें, इस तरह, और इसे चिपका देंगे, हम ठीक से, उसके शेप को अगर टेड़ा लग रहा है, त हम अभी सीधा कर दें, ये हो गया, इसके बाद हमें इसकी स्माइलिंग फेस लगानी है, इसे भी हम गम से ही चिपका देंगे, ठीक से, अच्छी तरह से गम लगा दीजिए, और इसे भी आप चिपका दीजिए, ये हमें किसी चीज से प्रेस करके छोड़ना होगा, ताकि हमारा अच्छे से ढखा रहे सब चीजिए, और दबा रहेगा, तो ये खुलेगा नहीं, ये हो गया फेस, अब हम इसकी टाई लगाएंगे, आपको सब चीजों को प्रेस करना है, ये, ऐसे दबा के थोड़े देर रख दीजिए, तब बाद में सजाईएगा, इसकी हम टोपी भी अभी पहना दे रहे हैं, ताकि सब चीज़ें एक साथ हमारी सुख जाएं, इसके लिए भी आपको अच्छे से अंदर की तरफ थोड़ा साथ डाल दीजिए, फेवी को, पूरी तरफ, क्योंकि बच्चे हैं, उनकी अक्सर आदत होती है कि वो कोई भी चीज खोल लेते हैं, ये, अगर आप लड़की बना रहे हैं, फीमेल, तो अंदर आप इसके फ्लावर भी लगा देजिए, ये, ये मैंने फ्लावर भी लगा दिया, मैंने अपना खिलोना तयार कर दिया, अगर आपको पसंद आए, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, मैं फिर मिलूँगी, थैंक यू.